नमस्ते, Boblyz Cafeteria में आप सबका स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ tadgola Sharbat की रेसिपी। ताड़गोला सेहत के लिए बहुत ही अच्छा रहता है क्योंकि ये गर्मियों में बॉडी को ठंडक पहुँचाती है। मैंने पहले भी tadgola Kheer की रेसिपी शेयर की है और उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो चलिए अभी बनाते हैं tadgola Sharbat. Tadgola Sharbat बनाने के लिए हम सबसे पहले ले लेंगे ताड़गोला। तो ताड़गोला को हम ऊपर से उसका जो छिलका है उसको निकाल लेंगे। छिलका निकालने के बाद ये इस तरह से ही दिखती है। तो इसको फिर हम छोटे-छोटे पीसेस में इस तरह से चाकू की मदद से इस तरह से काट लेंगे। ताड़गोला में वाटर कंटेंट बहुत ही ज़्यादा रहता है, तो गर्मियों में इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। सारे ताड़गोले का हम इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में काट लेंगे। हम इस tadgola Sharbat में आज कुछ ट्विस्ट करके इसे बनाने वाले हैं। तो हम यहाँ पे ले लेंगे एक बड़ा साइज़ का आम ले लेंगे और उसका पल्प निकाल के उसको हम ग्राइंड कर लेंगे और उसका प्यूरी बना के रख लेंगे। तो चलिए अभी शरबत बनाते हैं। तो एक बड़े से बाउल के अंदर हम दो ग्लास ठंडा दूध ले लेंगे। और ठंडा दूध अगर आप नहीं ले रहे हैं तो फिर आप इसके अंदर बर्फ़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने कोई बर्फ़ का इस्तेमाल किया ही नहीं है। मैंने सिर्फ ठंडा दूध ले लिया है। उसके अंदर हम स्वाद अनुसार चीनी ऐड कर लेंगे। चीनी को दूध के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और उसके अंदर जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए फिर उसके अंदर हम थोड़े से इलायची का पाउडर ऐड कर लेंगे। इसे भी अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। फिर हमने जो ताड़गोला का छोटे-छोटे पीसेस में काट के रखे थे उसको भी दूध के अंदर ऐड कर लेंगे। और ये सब डालने के बाद हम एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फिर हम कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स भी इसके अंदर ऐड करेंगे, जिसके वजह से ये शरबत का स्वाद और भी बढ़ जाता है। तो हमने ले लिया है यहाँ पे कुछ कटे हुए कैशू नट्स। आप कैशू नट्स की जगह पे दूसरे ड्राई फ्रूट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि आलमंड का या फिर किशमिश का, किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको जो पसंद है। तो अभी हमारा शरबत तैयार हो चुका है। तो चलिए अभी इसे सर्व कर लेते हैं। तो ग्लास में हम नीचे पहले जो मैंगो प्यूरी बना के रखे थे उसको ऐड कर लेंगे। Tadgola Sharbat को आप ऐसे ही पी सकते हो या फिर इसके अंदर रूह अफ़ज़ा भी मिला के उसको भी एंजॉय कर सकते हो। और आज हम इसे आम के साथ बना रहे हैं। तो नीचे हम आम को प्यूरी को डाल देंगे और ऊपर से हम ताड़गोला का जो शरबत बना के रखे हैं उसको हम ऐड कर लेंगे। तो आम के साथ इसका जो स्वाद है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप एक बार ताड़गोला का शरबत ज़रूर बनाइए और आम के साथ ही एक बार उसे ज़रूर बना के देखिए, उसका जो टेस्ट है और बहुत ही बढ़ जाएगा।
इस तरह से हम दोनों ग्लासेस में आम की प्यूरी के ऊपर ये ताड़गोला के शरबत को ऐड कर लेंगे। तो ग्लास भी दिखने में भी बहुत सुंदर लगेगा और इसका पीने में भी इसका जो स्वाद है आम के साथ बहुत ही अच्छा आएगा। आप चाहो तो उसके अंदर और बर्फ़ भी ऐड कर सकते हो या ऊपर से कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट से भी उसे गार्निश कर सकते हो। आप देख सकते हैं हमारा जो ग्लासेस है बनने के बाद बाहर से कितना सुंदर लग रहा है और पीने में भी ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो आपके पास अगर ताड़गोला अवेलेबल है तो आप इस गर्मी में ताड़गोला का शरबत घर पर ज़रूर बनाइए और आम के साथ तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और आपके अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। साथ ही में अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। इसी उम्मीद के साथ आप सबसे भी विदा ले रही हूँ। फिर मिलते हैं और एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिएगा। गुड बाय, नमस्ते, टेक केयर।